हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। तो दोस्तों, हम लोग स्टडी कर रहे थे Student Mobs की, और अभी तक मैंने उसका तीन पार्ट अपलोड कर दिया है, यूट्यूब पर पड़े हुए हैं तीन पार्ट सीक्वेंस से, तो उनको आप देख लीजिए, फिर ये अगला पार्ट देखिए, बिकॉज ये तभी आपको समझ में आएगा जब आपने पहले के पार्ट देखे होंगे। ओके, तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। तो हम लोग बात कर रहे थे Student Mobs की, यानी कि जो दंगों वाली स्टूडेंट की भीड़ होती है। तो आजकल के स्टूडेंट किधर जा रहे हैं, अब आगे हम लोग चर्चा करेंगे कि उन्हें कहाँ जाना चाहिए और किधर जा रहे हैं। देखिए, इन दिस इंथ्यूजियाज्म, ऐसे उत्साह में, ऐसी उत्साह में, नॉट फॉर पॉलिटिक्स, पॉलिटिक्स के लिए नहीं, यानी राजनीति के लिए नहीं, but for destruction and violence, बल्कि विनाश और हिंसा के लिए, these students may be said, इन छात्रों को कहा जा सकता है to be taking their proper place, की अपना उचित स्थान ले रहे हैं। Right up there in the van, और वैन में अपना स्थान निश्चित कर रहे हैं, giving a lead to youth everywhere, और प्रत्येक जगह नए नए नवयुवकों को लीड कर रहे हैं, नेतृत्व कर रहे हैं। आप इसको समझिए, पहले मैं इसका थोड़ा सा आपको समरी बता देता हूँ, फिर मैं इसकी एक बार फिर से आपको लाइन बाय लाइन समझाऊंगा, तब समझ में आएगा। कह रहे हैं कि जैसे ये लड़के इतने उत्साहित होते हैं ना कि उत्साह में आजकल ये लड़के राजनीति में नहीं भाग ले रहे हैं कि राजनीति के क्षेत्र में जाएं और देश का विकास करें, बल्कि ये कहाँ भाग ले रहे हैं, किस क्षेत्र में जा रहे हैं, डिस्ट्रक्शन और वायलेंस के क्षेत्र में जा रहे हैं, मतलब विनाश और हिंसा करने के क्षेत्र में जा रहे हैं ये स्टूडेंट। तो ये अपना प्लेस, प्रॉपर प्लेस किस क्षेत्र में ढूंढ रहे हैं, डिस्ट्रक्शन और वायलेंस के क्षेत्र में। Right up there in the van, और अपने आप को कहाँ स्थापित कर रहे हैं, वैन में। अब वैन में अभी बताता हूँ क्या होता है। जैसे आपने कई फिल्म देखी होंगी, उन फिल्मों में किडनैप के लिए एक वैन का इस्तेमाल किया था, गाड़ी का आ, सटा टाइप का होता है जिसको बगल से खोला जाता है सटका करके। तो ये अपने आप को उस वैन में स्थापित करने लगे। Okay, giving a lead to youth everywhere, और इससे क्या होता है कि आने वाली जो पीढ़ी होती है उनका नेतृत्व कर रहे हैं, कहीं ना कहीं आने वाली पीढ़ी भी इन्हीं के जैसा बनने की कोशिश कर रही है। तो वही कह रहा है इन दिस इंथ्यूजियाज्म, ऐसी उत्साह में, नॉट फॉर पॉलिटिक्स, पॉलिटिक्स के क्षेत्र में नहीं, but for destruction and violence, बल्कि डिस्ट्रक्शन यानी कि विनाश और वायलेंस और हिंसा के क्षेत्र में, these students may be said, in students को कहा जा सकता है कि to be taking their proper place, ये अपना स्थान ले रहे हैं। कहाँ ले रहे हैं, डिस्ट्रक्शन और वायलेंस में। Right up there in the van, और अपने आप को वैन में स्थापित कर रहे हैं, giving a lead to youth everywhere, और प्रत्येक जगह, चाहे वो किसी भी देश की बात क्यों ना की जाए, ये यूथ को क्या कर रहे हैं, नेतृत्व दे रहे हैं, उनका नेतृत्व कर रहे हैं। फॉर बिलीव, क्योंकि हम रहते हैं, आई रिपीट, मैं दोबारा कहता हूँ, इन ए क्यूरियस एज, बड़े ही उत्सुक समाज में।
हम लोग बड़े ही जिज्ञासु और उत्सुक युग में रह रहे हैं, समाज में रह रहे हैं, विच इज़ ट्राइंग, जो प्रयास कर रहा है, हार्ड कठिन, जो कठिन प्रयास कर रहा है, टू एबोलिश समाप्त करने की, वांट एंड डिजीज कमियों को और बीमारियों को। यानी कि हम लोग ऐसे समाज में रह रहे हैं, ऐसे जिज्ञासु समाज में रह रहे हैं जो कमियों को और डिसीज़ यानी कि बीमारियों को समाप्त करने का कठिन प्रयास कर रहे हैं। जैसे आ-, आजकल साइंटिफिक क्या कर रहे हैं, तमाम तरह की नई नई खोजें कर रहे हैं, बीमारियों को समाप्त करने के प्रयास किए जा रहे हैं, कमियों को दूर किया जा रहा है हर प्रकार की। तो हम लोग ऐसे समाज में रह रहे हैं जो हमारी कमियों को और हमारे जो बीमारियां हैं उनको दूर करने का कठिन प्रयास कर रहा है। लेकिन बट लेकिन इज़ आल्सो एबोलिशिंग, लेकिन और भी कुछ है जिसको ये बर्बाद कर रहे हैं। क्या है, किसको बर्बाद करने का प्रयास कर रहे हैं? Without trying any regard and respect, बिना किसी परवाह के और सम्मान के, किसी के सम्मान की परवाह किए बिना, अदर पीपल्स पोजेशंस, अन्य लोगों के अधिकारों को, संपत्तियों को बर्बाद कर रहे हैं। ये जो समाज है ये कमियों को और डिजीज़ को एबोलिश यानी नष्ट करने के लिए प्रयास कर रहा है, लेकिन और ये किसको नष्ट कर रहा है, साथ ही साथ बिना किसी के परवाह, किसी के संपत्ति की पर-, परवाह किए बिना ये दूसरों के संपत्ति को, पोजेशन को भी नष्ट कर रहा है। जैसे अब इसको समझिए, जैसे जो स्टूडेंट होते हैं इन्हीं में से कुछ वैज्ञानिक, कुछ डॉक्टर बनते हैं जो बीमारियों को, कमियों को दूर करते हैं, लेकिन इन्हीं में से कुछ ऐसे स्टूडेंट निकल जाते हैं जो दूसरों की संपत्ति को हानि पहुंचाते हैं, थोड़े से Student Mobs टाइप के हो जाते हैं, ओके, दंगे वाले स्टूडेंट हो जाते हैं। तो ऐसी बात यहाँ पर कही गई है। एंड और it is in the countries, ये उन्हीं देशों में होता है। ये जो दंगे होते हैं किन देशों में ज़्यादा होते हैं? And it is in the countries, ये उन्हीं देशों में ज़्यादातर होते हैं, वेयर जहाँ पर लैड्स बालक आर नाउ मोस्ट केयरफुली, बड़े सावधानी पूर्वक से, एंड एक्सपेंसिवली और बड़े महंगे तरीके से नर्चर्ड पाले पोसे जाते हैं। दैट दे प्रोसीड, और इस प्रकार वे आगे बढ़ते हैं, टू नॉक खटखटाने के लिए, हेल नर्क, आउट ऑफ एवरीथिंग प्रत्येक चीज़ से बाहर। यानी कि अब इसको समझ लीजिए, वह तो मैंने ऐसे थोड़ा सा आपको वर्ड वर्ड समझा दिया, इसके बाद मैं आपको समरी जा रहा हूँ इसके बताने। देखिए यहाँ पर कह रहा है कि ये जो हरकतें करते हैं स्टूडेंट, तोड़ फोड़, विनाश, किताबें जला देना, लाइब्रेरी जला देना, कार को स्मैश करना, ये जो हरकतें करते हैं ये किन देशों में ज़्यादा होता है? उन देशों में ज़्यादा होता है जहाँ पर लड़कों को बड़े ही सावधानी से यानी बड़ी देखभाल के साथ और बड़े ही अच्छे ढंग से पाला पोसा जाता है। मतलब अमीर घर के लड़के हम ज़्यादातर बोल सकते हैं, क्योंकि पालन पोषण किसका अच्छे से होगा, जो अमीर घर में पैदा होगा। एक्सपेंसिवली यहाँ पर बात की गई है, मतलब महंगाई से, जहाँ पर जिनको शुरू में बचपन में महंगी महंगी चीज़ें दी जाती हैं खाने पीने के लिए, अच्छे से रहने के लिए, खाने के लिए, पहनने के लिए दिया जाता है, उनका पालन पोषण बड़े अच्छे से होता है। तो वही लोग हर एक चीज़ से हट करके किसका दरवाज़ा खटखटाते हैं, नर्क का। Okay, they proceed to knock hell, वे हेल का दरवाज़ा खटखटा रहे यानी नर्क में चले जाते हैं ऐसे लोग। आउट ऑफ एवरीथिंग, प्रत्येक चीज़ से हट करके, मतलब और भी क्षेत्र हैं जिनकी तरफ वो जा सकते हैं, लेकिन उन सबसे वो हट करके सीधे नर्क में जाते हैं। कहने का मतलब वो इन बदमाशियों वाले झुंड में शामिल हो जाते हैं। They may grow up under capitalism and socialism, वे पूंजीवाद और समाजवाद की तरफ ग्रो कर सकते हैं, अपना विकास कर सकते हैं। जैसे ये अर्थव्यवस्था के दो प्रकार हैं, कैपिटलिज्म, सोशलिज्म, तो वो लोग अपना विकास चाहें तो इस क्षेत्र में अपने आप को आगे बढ़ा सकते हैं, अपना विकास कर सकते हैं। But what they really care about is vandalism, लेकिन वो अपना विकास किस तरफ करते हैं, वैंडलिज्म, बर्बादी की तरफ, यानी अपने आप को बर्बादी की तरफ झोंक देते हैं। Now that they have sufficient money to take special trains to football matches, they will rack them on the way back. Now they have sufficient money to take special trains to football matches. उनके पास बहुत सारा पैसा होता है, पर्याप्त पैसा होता है, इतना पैसा होता है कि वो ट्रेन से जाकर के फुटबॉल मैच को देख सकें। आजकल के स्टूडेंट के पास इतना पैसा होता है, उनके माता-पिता देते हैं कि तुम फुटबॉल देखने चले जाओ और अच्छे से, मतलब अच्छे ट्रेन में जा सकते हो, स्पेशल ट्रेन के द्वारा तुम फुटबॉल मैच देख सकते हो। बट वो करते क्या है उन पैसों को, they will rack them on the way back, वो रास्ते में उनको उड़ा देते हैं, मतलब गंदे कामों में, नशे के जो चीज़ें मिलती हैं उनको करने में, बहुत सारे ऐसे चीज़ें खरीद कर उनको बेकार कर देते हैं पैसों को, मतलब बदमाशियों में कहीं ना कहीं शामिल हो जाते हैं ऐसे लड़के। अब आगे देखिए, और एक इसी से रिलेटेड है, बहुत अच्छी लाइन है। Well paid and full fed youth has already done more damage than all the hungry millions of the black age. कह रहा है यहाँ पर वेल पेड, जिनको अच्छे से पेड किया जाता है, ऐसे स्टूडेंट या ऐसे लड़के जिनको अच्छे से पेड किया जाता है, अच्छी रकम दी जा दी जाती है, अच्छी पॉकेट मनी दी जाती है घर से, जिनको अच्छा पैसा दिया जाता है, जिनके माता-पिता अपने बच्चों को बहुत ज़्यादा पैसा देते हैं, फुल फेड और अच्छे खाते पीते घराने के होते हैं, ऐसे लड़के जो वेल पेड होते हैं और फुल फेड होते हैं, अच्छे खाते पीते घराने के होते हैं, ऐसे youth has already done more damage, ये लोग अधिक डैमेज करते हैं, अधिक विनाश करते हैं, देन की अपेक्षा ऑल द हंग्री मिलियंस, उन भूखे लोगों की अपेक्षा ऑफ ब्लैक एज, जो थोड़े गरीब परिवार समाज से आते हैं, यानी गरीब समाज से जो लोग आते हैं, जो थोड़े भूखे रहते हैं, मिलियंस का मतलब लोग यहाँ पर मिलियंस, क्योंकि ज़्यादातर गरीब ही होते हैं, यहाँ पर मिलियंस का यूज़ किया गया है। तो जो गरीब समाज के भूखे लोग होते हैं उनकी अपेक्षा जिनको आ, अच्छे से पेड किया जाता है और फुल फेड होते हैं, अच्छे से खाते पीते घराने के होते हैं, वो लोग ज़्यादा डैमेज करते हैं। ओके, फिर आगे देखिए, towns that would not risk a penny rate for the arts are now having to face a bigger bill every year to restore public property that has been idiotically or malevolently destroyed. आप देखिए यहाँ पर थोड़ा सा समझ लीजिए, समरी बता देता हूँ फिर मैं समझाता हूँ। जैसे आप देखते हैं कि जो कस्बे होते हैं, शहर होते हैं, ये कला पर ध्यान नहीं देते हैं, मतलब ऐसा नहीं करते कि कला के क्षेत्र में हमारा शहर आगे जाए, संस्कृति को बढ़ावा नहीं देते हैं, उस पर एक भी पैसा ये खर्च नहीं करते हैं, एक इकन्नी भी चवन्नी भी खर्च नहीं करते हैं। लेकिन जब वही लड़के तोड़ फोड़ कर देते हैं शहरों में, लाइब्रेरी जला देते हैं, डेस्क बेंच फूंक देते हैं, गाड़ियाँ स्मैश कर देते हैं, तो इनको भारी रकम चुकानी पड़ती है। क्या, क्यों? क्योंकि ये उसको रिस्टोर करते हैं, मतलब उसका पुनर्निर्माण कराते हैं। तो कला के क्षेत्र में थोड़ी सी जो पैसा नहीं खर्च करते हैं उन शहरों को एक बड़ी रकम अदा करनी पड़ती है इसको रिस्टोर करने में, दोबारा बनाने में, निर्माण करने में। ओके, तो यहीं पर ये बताया गया है कि टाउन्स यानी कस्बे, शहर, दैट वुड नॉट रिस्क, जो रिस्क नहीं लेते हैं, ए पैनी, एक चवन्नी का, एक अठन्नी का, एक छोटी सी रकम का भी, रेट यहाँ पर रकम के लिए आया है, एक छोटी सी रकम का भी रिस्क नहीं लेते फॉर द आर्ट्स, कला के लिए, यानी शहर के जो हमारा शहर है वो एक छोटी सी रिस्क भी नहीं लेता है हमारे शहर की संस्कृति और सभ्यता के विकास के लिए। फिर आगे कह रहा है are now having to face, लेकिन अब इनको सामना करना पड़ रहा है ए बिगर बिल, एक बहुत बड़ी बिल का, एवरी ईयर प्रत्येक वर्ष, टू रिस्टोर पब्लिक प्रॉपर्टी, ताकि ये पब्लिक प्रॉपर्टी को रिस्टोर कर सके, मतलब जो पब्लिक प्रॉपर्टी जिनको इन स्टूडेंट ने नष्ट कर दिया है उनको दोबारा बना सके। That has been idiotically and malevolently destroyed, जिनको मूर्खतापूर्ण तरीके से और बड़े ही विध्वंसकारी तरीके से डिस्ट्रॉय, नष्ट कर दिया गया है, उनको रिस्टोर करने में इनको एक बड़ी रकम चुकानी पड़ रही है। हालांकि अगर देखा जाए तो ये कला के क्षेत्र में थोड़ा सा भी रिस्क नहीं लेते, थोड़ा सा भी पैसा नहीं खर्च करते।
अब देखिए आगे कह रहा a woman who had taught in junior schools, एक औरत जो जूनियर स्कूल में जिन्होंने पढ़ाया है, फॉर फोर्टी ईयर्स, चालीस वर्षों तक, एक औरत है जिन्होंने जूनियर स्कूल में चालीस वर्षों तक पढ़ाया है। टोल्ड मी, उसने मुझे बताया दैट कि the most recent children were far and away the most destructive she had ever known. कहा कि जो हाल के यानी कि जो नए नए लड़के हैं ये अधिक डिस्ट्रक्टिव होते हैं, अधिक विध्वंसकारी होते हैं, शी हैड एवर नोन, जितने लड़कों को इन्होंने देखा है। उस लेडी ने मुझे बताया, ये राइटर कह रहे हैं कि एक लेडी है जो चालीस वर्ष तक जिन्होंने जूनियर कॉलेज में या स्कूल में पढ़ाया है, उसने मुझे बताया कि जो नए लड़के होते हैं वो अधिक विध्वंसकारी होते हैं अभी तक जितने लड़कों को मैंने देखा उनमें से। ओके, वो क्या करते हैं, they just wanted to smash things, वो बस चीज़ों को स्मैश करना जानते हैं, उसको तोड़ना फोड़ना जानते हैं। इट इज़ एज इफ, ऐसा लगता है मानो कि creatures from the other planets, कि ये अन्य प्लेनेट के प्राणी है, ऐसा लगता है कि ये दूसरे ग्रह के प्राणी आ चुके हैं, हैड अराइव्ड आ गए हैं, ऐसा लगता है कि ये इस ग्रह के पृथ्वी के हैं ही नहीं, दूसरे ग्रह से आ गए हैं। Taking the shape of playful kids, और अपना शेप किस तरह का बना लेते हैं, प्लेफुल किड्स यानी छोटे-छोटे बच्चों की तरह, यानी छोटे-छोटे बच्चों की तरह काम कर रहे हैं। हु पुट थिंग्स, जो चीज़ों को रख देते हैं ऑन द लाइंस, पटरियों पर, इन होप, इस आशा से, ऑफ ड्रिलिंग एक्सप्रेसेस, कि एक्सप्रेस आएंगी और इस पर ड्रे-, डिरेल करेंगी। जैसे छोटे-छोटे बच्चे होते हैं ट्रेन की पटरियों पर कुछ कंकड़ पत्थर लोहे रख देते हैं ताकि ट्रेन आएगी तो इस पर चढ़ेगी, फिर उसके बाद देखेंगे इसका क्या होता है। ऐसा होता नहीं बच्चे करते हैं, उनमें उत्साह होता है कि अभी ट्रेन इस पर चढ़ेगी फिर आगे क्या होगा। तो ये जो स्टूडेंट हैं ये उन बच्चों का शेप ले चुके हैं, उन बच्चों के जैसे हैं। ऐसा लग रहा है दूसरे प्लांट से आए हैं, सॉरी दूसरे प्लेनेट से आए हैं और यहाँ पर उन बच्चों की तरह काम कर रहे हैं, तोड़ फोड़ कर रहे हैं कि अभी तोड़ फोड़ करेंगे तो इसके बाद क्या होगा, मतलब इस तरह का एक काम कर रहे हैं। ओके, तो आपको समझ में आया होगा अच्छे तरीके से, मुझे आशा है। और इसके बाद हम लोग इसके अगले पार्ट के बारे में डिस्कस करेंगे। तो यहीं पर इस वीडियो को हम लोग समाप्त करते हैं, बिकॉज आज ज़्यादा मैं पढ़ाऊँगा नहीं। ओके।